आप लोगों का स्वागत करता हूँ दोस्तो आज के सेशन का मेरा जो टोपिक है वो आपको बीएससी इंटर लेवल जो आपको वैकेंसी आई है दोजार तेस में इसके अलाबे आपको बिहार दरोगा का जो आपको लगवग तेरस हो के आसफास जो है वो आपको वैकेंसी वो आपको समाणी होते हैं, टिकर न dish डेट हम ठैंटर मों क्या करेंगे, तो अगर आप हमारे चैनल पे नए है। आप हमारे चैनल को असुक्त करें और साथी दिन, आपको यह ला निती है् वे आपको सुबद 6 से साथ में मिलती है तो आप लोग 6 से 8 में आकर किया है कि शुरू करते हैं, तो देखें, आज के सेशन का मेरा जो पहला प्रेशन है, वो क्या कर रहा है, इस पर बात करते हैं, कर रहा है कि विपक्ची दल के नेता क्या है, जो विपक्ची दल के कर रहा है, कि जो आपको नेता है, को एक सदन में, विपक्ची के नेता के रूप में, मन दिया जाएगा यहां से आपको पूछा जा रहा है तो देखिए option एक कर रहा है कि सदन की कुल सदसे संख्या का छठा भाग यह आपको नहीं होगा उसका आद है सदन की कुल सदसे संख्या का आठमा भाग यह भी आपको नहीं होगे उसका आद है सदन की कुल सदसे संख्या का दसमा भागत यह जो है आपको अड़ाइट आंसर है ठीक है ना तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपको क्यों आजागा तो आपको सी हो जागा और संसत के दूनों सदनों में जो बिपक्ष के नेता को मन्याता पराप्द हुआ था वो आपको 1937 मुगा था इस बात को भ गश्चे दल का दर्जा जो है दिया जा सकता है क्योंकि किसी भी दल के पास जो है वो आपको 5588 अजा आपको सिटे कैसे आप सकता होगी तो टोटल सिटा भी कितना है 545 और 545 का जो है वो आप क्या किजे कि आप एक कवटा दस कर दीजिए तो इंसान को तो हम काट के तो दस हमला में नहीं लाएंगे इसलिए कम से कम 55 जो सिटे है लोग सभा में अगर कोई पार्टी प्राफ्ट करती है तो उसे क्या होग大 कि व्यवक्षिधर का दरजा दिया जागा तो या दरिखेगा कि व्यवक्षिदर का दरजा प्राफ्ट करने लिए टुटल का एक वटा होना क्या है कि आपको जरूर ज़रूर यह तो उमीद है क्या आप हूँ आठ भी अनुसूची है उसमें जो अनुसुचित भासाओं की शंख्या है. वह आपको बाईस है तुस से आपको यद छीडान है, लेकिन मुल्व समिधान में जब आपको 8-Wी अनुसूची जो थी उसमें दो थी टोट्ल भासा ये वह आपको बोडो इसके लाबे आपको डोग्री और क्या है संथाली । सन्थाले और साथ-साथ जो है, वे आपको मैठली, क्या है मैठली इसे क्या किया गया? कि आपको जोरा गया कब, तो या देखेंगे देखें यह चारो भासा दोजातीणी, इस परकार से समीधान की जो अभी आठिवी अनुसुचिए है, उसमें जो है, आपको, यानि की आप कौन सा कौंकरी मनीपूरी नेपाली इसे जो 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 ज आपके एक्जाम में कुछ लिये जाते हैं, तो आप इसे बढ़िया से या दखोगे, तो दो का जो राइट अंसर हो जागा, वो आपको option number C हो जागा, और आपको समझ में आ रही है या नहीं आ रही है, आप लोग comment करके ज़रूर बताओगे, चलिए, अब हम चलते हैं, तीन म आप देख रहे हैं, भारत का पहला चंद्रियान, वो आपको 22 सक्टूबर क्या है कि आपको 2008 को, क्या हुआ था कि आपको स्री हरी कोटा से जो था, वो आपको launch किया गया था, तो इससे भी आदेट नहीं, 22 सक्टूबर कितना, तो आपको 2008, और इस समय जो आपको क्या थे कि इसरो के डिरेक्टर थे, वो आपको कौन थे, ये भी पुछा जागा, तो देखे, चंद्रियान वन के समय जो इसरो के डिरेक्टर थे साथी हो, वो आपको जी माधवन नायर थे, ठीक है ना, जी माधवन क्या कहेंगे, तो आपको नायर, फिरियां से बात आती है कि चंद् क्या है 14 July 2020 को अब आइए यहाँ पर भी जान लेते हैं कि इस समय इसो के डिरेक्टर कौन थे तो देखें चंध्रियान दू के समय जो इसो के डिरेकटर थे वह आपको के 7 थे या के 7 थे इन्हीं को कहते हैं और के 7 को हम लोग क्या कहते हैं तो भात में Rocket Man of India के नम से जानते हैं और ये जो है चंद्रियान 3 के समय इस वो के डारेक्टर वो आपको एस सोमना थे तो साथ इन सभी चीज़ों का आपको अच्छे से क्या करना है कि आपको या दखना है फिर यहां से एक चीज़ आप और या दख सकते हो कि चंद्रियान 1 की जो लागत थी वो क्या थी तो देखे तो चंद्रियान 1 की जो लागत थी वो आपको 386 करोड रूपे है ठीक है ना उसके बाद है, चंद्रियान दो का जो लागत था, तो देखें, इसका लागत था 9 से 78 करोर, क्या है, 9 से 78 करोर, तो इसे भी आपको यहाद धखना है, ठीक है, ना, देखें, हम इधर लिख दे रहे हैं, यह आप पर जगर नहीं बच रही सह से, तो देखें, यहाप पर देख पर चंद्रियान मेंशन पर खर्च जो है वो आपको कर चुका है तो इस बात को याँ दखना है और भात में अंतरिक्स के छेत्र में करे करने वाली जो सबसे बड़ी इस पर चंद्रिक्स के आपको अपको कर दिया गया है तो जो भी चीज आपको बता है आप बढ़ियास से उसे देखते चलेंगे क्या है कि बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, जो योजना है, किस वर्स प्रारम की गई थी, तो सात्यों या दखना, कि यह यह योजना जो है, वो आपको हर्याना के पानी पत जो है, यही से क्या किया गया था, कि आपको सुरू किया गया था, यानि कि हर्याना के प्रति लोगों को जागरू करना, जो आपको लर्कियों का जो है, आपको जो लिंगान उपात है, वो कम है, उसको क्या करना, कि आपको बढ़ावा देना, तो चार का जो राइट चैंसर हो जाएगा, वो आपको option number D हो जाएगे, चलिए, अब हम चलते हैं, पाच में क्या कहा रहा है, सुनिया, करा कि किस अभधी को योजना आवकास जो है, वो आपको कहा जाता है, तो साथ ही हो, योजना आवकास करा कि किस अभधी को, 1960-62, 1966-1969, 2017-2020, 1947-1951, तो यह जो पहली अभधी थी, वो क्या थी, 1966-1967, मतलब तीन वर्ष की तीन वर्षी की योजना थी, तब पहला 1966-1967, और एक जो था, 1967-1967, एक जो था, वो आपको 1968-1969, तेक न, अब इससे समझें, क्या खेर कि योजना आवकास जो है, वो आपको क्या था, तो तिरतिये पंच वर्ष योजना के शुरात न करके, तीन वर्षों की तीन वर्षी की योजना चलाई, इसे ही क्या कहा गया, तो आपको योजना आपको कहा गया, तो फिर एक वात आती है, कि कौन सी पंच वर्ष योजना सरवाधी का सफल लाई थी, तो तिरतिये पंच वर्ष योजना जो है साती ह वो आपको सरवादिक असफला आथा, तो पाच का जो राइट आंसर हो जाएगा, वो आपको क्या हो जाएगा, भी हो जाएगा, और इसी काल में क्या हुआ था कि भायत में हरित करांती की क्या होती, क्या आपको सुरुवात होती है, ठीक है ना, और भायत में हरित करांती की ज बिखती है दुनिया के और 1987 में इने 20 सुखाद पुष्कार वो आपको मिला था ठीक है और इनकी एक कुस्तक है उसके वारे मिया दखिएगा तु ए हंगर फिरी वर्ल्ड क्या है तु ए हंगर फिरी वर्ल्ड तेखना इनहीं के द्वारा जो है वो आपको लिखी गई क्या है क आपको उस तक है ठीगा ना क्या है क्या है थूए हंगर फिरी वर्ल्ड यह किन के द्वधा गया है तो क्या क्या है जनते हैं आपको MS Swarminaathan के द्वधा जो है आपको लिखा गया है तो पाच का सही आंसर आपको पता चल गया होगा चले अब हम चलते हैं च्छा में क्या कर रहा है सुनिया तो देखें ऑप्षन ये कर रहा है कि गराम पंचायत का जो गठे नहीं इसका यह नहीं है समान नय तथा निसुल्क भी धिक साहता तो सही आंसर इसका यह हो जाएगा ठीक ना फिरियां से बात आती क्या है उसके बाद है आपको राज्य की परिवासा अनुछेद 12 में जो राज्य की परिवासा है वहीं आपको अनुछेद 36 में भी जो होगी वह आपको राज्य की परिवासा होगी तो राज्य की परिवासा किसमें है तो आपको अनुछेद 34 में कहेंगे तो आपको समान न यह आपको article 39a में है, इसे आपको बढ़िया से याद लगना है, और उसके बाद है ग्राम पंचायत का क्या कहेंगे, कि आपको संगठन, इसकी जो चर्चा है वो आपको article 40 में है, तो इस सब बात आपको याद लगना है, तो यह जो देख रहे हैं, अनुछेद 49a, इसको जो ह समिधान में कब जोरा गया था तो इसे जो है वह आपको 1976 में जोरा गया था कि समिधान संसोधन के दोरा तो या दखिएगा इसे जो है सातियों समिधान संसोधन के दोरा इसे क्या हुआ था कि आपको जोरा गया था तो इस सभी चीज को आपको अच्छे से या दखना है तो आपको भी हो जाएगा, उमीद है कि आपको यह सारे चीज़ समझ में आ गए होंगे, चलिए, अब हम चलते हैं, स्थाथ में क्या कर रहा है, इस पर चर्चा करते हैं, देखिया है, साथ चो कर रहा है, कि बिम्भी सार किस राजबंस का सा सकता, आप लोग कमेंट करके कि यह जो बिम्भी सार है, वो आपको किस राजबंस का सा सकता है, देखिया, ओप्सन है करा है, सिसुनाक राजबंस, उसके बाद है नंद राजबंस, उसके बाद है मोरे राजबंस, हरियंक राजबंस, तो देखिये, इसका जो राइट आंसर हो जागा न, वो आपको हरिय प्रश्ण आप से पूछे जाएंगे क्या है? यह जो हरियंक बंस है इसके संस्थापक कौन थे इसके संस्थापक साथियो बिम्बी सार्थ थे उसके बाद है सिसुनाग बंस इसके संस्थापक कौन थे तो कहेंगे आपको सिसुनाग थे उसके बाद है आपको नंद बंस इसके संस्थापक कौन थे तो आपको महा पदम नं तो यह सारे चीज आपको अच्छे से या धखना है, तो कभी-कभी आपके एक्जाम में प्रश्ण ऐसे पुछ दिया जागा, कि बताए कि मगत पे सासन करने वाले बंसो को जो है, उनके करम के हिसाफ से सजाएए, तो पहला को जागा, आपको हरियंकर, दूसरा कहेंगे तो आ यह संस्थाफक से पूछा गया प्रश्ण है, इसलिए यहां पर हम क्या किये कि आपको संस्थाफक के बारे में बताए हैं, चलिए, तो साथ का जो राइट आंसर हो जाएगा, वह आपको क्या हो जाएगा, उप्शन नमबर D हो जाएगा, उमीद है प्यारे भाईयो, कि अनुछेद, राष्टपती या उपराष्टपती के चुनाब से संबंधित, संका और विवादों का क्या कहता कि निधारन से संबंधित है, मतलब अगर राष्टपती, उपराष्टपती के चुनाब में क्या होगा, किसी परकार का कोई विवाद होता है, तो उसका जो आप आपको निने होगा सर्वोच नियाले में या बात कहां कही गई है तो आपको अनुचेद कितना हमें जानते हैं तो आपको याने की 71 में क्या है एक 71 में तो इस बात को आपको या दखना है option number 20 का right answer हो जागा देखे इसमें और भी अनुचेद है जैसे देखे अनुचेद 81 तो पर किरिया का जो लेख वगा है पनुचेद 11 में उसके बाद है पनुचेद 11 में इसके तहट क्या जानते हैं जो सबसे पहले जान लीजिए कि जो, मतलब, अनुछे द क doubles definition कहते हैं, sorry, लोग सभाकी जो कुल सदस्य संखियां उनगे, उसके 15%ु से अधिक मंतरी नहीं हो सकते हैं, पधार मंती को लेकर उन से समिधान संसोदर में जानते हैं, तो आपको एक कावन्वा समिधान संसोदर में और यह समिधान संसोदर कब होता है रोजार तीन में तेहां से जो भी प्रस्ट पूछे जाए आप इसे बढ़िया से देख लिजेगा तेहां से में एक प्रस्ट पूछते हैं आपसे आप देखिए यहां पर बात आई राष्ट पती उपराष्ट पती तेह देखिए यह जो राष्ट पती उपराष्ट पती है तो इनका जो पद है वो आपको अमेरिका से क्या है क्या है क्या आपको रेडी थे यह चीज भी आपको याद होने चाहिए और राष्ट्रपती भारत में क्या होते हैं कि आपको करेपलका के जो होते हैं समधानिक क्या होते हैं कि आपको परमुक होते हैं जबकि पधार मंत्री करेपलका के क्या होते हैं कि आपको बस्तविक परमुक होते हैं सभी चीज़ आपको अच्छे से देख लेना है, तो 8 का राइट आंसर आपको पता चल गए होगा, ओप्सन नमबर जो है, भी है, चले नौ में, क्या करा है, कि राष्ट्रिय सिक्षा दिवस, कि इस दिनांग को मनाया जाता है, लेकि 8 सितंबर, 11 सितंबर, 12 सितंबर, 5 सितंबर, तो राष्ट्रिय सिक्षा दिवस जो है साथी हो, यह आपको 5 सितंबर को मनाया जाते है, किनके जन्व दिवस पे, तो यह देखिएगा, डॉक्टर एस राधा कृष्णन जी के जन्व दिवस पे, तो भारत के परतम क्या थे, कि आपको उपराष्ट पती थे, और कब तक उपराष्ट पती रहे थे, 152 से, उपराष्ट पती बनने वाले यह क्या थे, कि आपको पहले बेखती थे, तो 9 का जो सही आंसर हो जाएगा, वो आपको क्या हो जाएगा, option number D हो जाएगा, तो उमीद है साती हो, कि आप सभी लोगों को यह सारे चीज़ों होंगे, समझ में आ गए होंगे, चलिए, अब हम चलते हैं, 10 में क्या कहा रहा है, सुनिया, करा कि मिसन इंदर धनुष का मुख्य उदेश से जो है, वो आपको क्या है, तो यह जो मिसन इंदर धनुष है, यह आपको सुरू कब होता है, तो यह आपको 2014 में सुरू होता है, और इसका उद्धिश से होता है 2020 तक जो है पून टिका करना करना और इसके तहत जो है आपको साथ परकार के जो आपको रोग है क्या है उसके लिए क्या था कि आपको टिका देने का जो था वह आपको राभधान किया गया था तो 10 का राइट अंसर, option number जो जाएंगे वह आपक टिका करना देखिया और यह जो प्रश्ण है वह आपको क्या है कि विहार SSC का आपको एक्जाम हुआ था आपको 22 या 30 दिसंबर 2022 और जो पेपर रद हुआ था उस पेपर का क्या है कि यह सारे प्रश्ण है इस पेपर में संजोगवस हम भी बैटे थे लेकिन यह क्या हो आपके लिए यह पैनल आने के लिए आपको पटना पहुंचे थे हैं और उस एक्जाम को न देकर हम आपके लिए क्या थे कि पैनल लेकर चले आये थे ठीक है ना क्योंकि मुझे जनून था कि इस पैनल पर पढ़ाना है लोग इगारह में क्या कर रहा है अभी भारत के राष्ट्पती है क्यों करते हैं Tigers दरत्चति मुर्मूब बिहार के राजेपाल कहेंगे आपको राजेंद्र विश्वनात पार लेकर भारत का जो मुखे नैदी से अभी वो आपको D-Y चंदर-चूड है, ठीक है ना, तो ये सभी चीज़ आपको अच्छे से याद अखना है, और उची न्याले का मुखे न्यादिस कर रहा है, तो सभी राज्यों के उची न्याले का मुखे न्यादिस अलग-लग लोग होंगे, तो सबसे पहले याद दिखेगा कि हमारे बिहार में यानि कि पटना उची नियाले कब स्थाफित होता है तो यह आपको 1916 में कितना स्थाफित होता है 1916 में सातियो एक चीज यह दखिएगा कि भात में सबसे पहले उची नियाले कहां स्थाफित होता है तो यह आपको कलकता में उसके बाद जो है याद रखिएगा मदरास के बाद जो हो जाएगा वह आपको बंबई क्या है, बंबई टीक है ना तर देखे तो इन तिनु जगा पे उची नियाले जो स्थाफित होता है वह आपको 800 कितना आमें जानते हैं तो आपको 62 में तो इन चीजो को याद रखिएगा और इसमें सबस तो छूटा उच्छी नेले कहेंगे तो आपको सिक्म उच्छी नेले तो 11 का वाइट अंसर जो हो जाएगा वह आपको option number क्या हो जाएगा तो आपको यह हो जाएगा और आपको समझ में आ रही है या नहीं आ रही है आप कमेंट करके ज़रू बताओगे चलिए अब चलते हैं चलिए दीजे फ्रस्ट में क्या कर रहा है इस पर हम लोग क्या करते हैं कि आपको बात करते हैं आदे के बार आच्छा कुशन है क्या कर रहा है कि भारतिये समिधान में कि संसोधन अधिनियम द्वारा क्या है द्वारा नियाधी करन जो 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 इसका जो सही आंसर हो जागा, वो जागा 12 समिधान संसोदर, 1976 में जो हुआ था, इसी के द्वारा नियाधी करन जोड़ा गया था, तो इस नियाधी करन का जो उलेक है, वो आपको का है, तो साथ यो इसका जो उलेक है, वो आपको समिधान के जो भाग क्या है, आपको 14, ठीक ह तो बारा का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपको क्या हो जाएगा? Option number यह हो जाएगा. चलिए, तेरा में. कहरा है कि विभुवांतर मापने की, शरी, विभुवांतर की माप की सेंतर द्वारा जो है, वो आपको किया जाती ते देखे, कहरा है एनिमो मीटर. क्या होता है, कि आपको बॉल्ट मीटर का जो होता है, आपको परियुक किया जाता है, तो option number यह हो जो डी है, इसका, वो आपको राइट हो जाएगा ते एक वाद देखे, एनिमो मीटर, यह क्या होता है, बायू की गति को मापता है, यह आपको बिदुधरा को क्या करता है, क्या क्या करता है, बॉल्ट मीटर जो है, विवांतर को क्या करता है, क्या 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 लंबा इनका क्या है आत्म करता है यह जो लिखे हैं आपको रतना का सेठी और इस पुस्तक का जो भीमोचन किये थे ठीक ना वह आपको कौन तो सरत पबाद तो सारे चीज आपको यहाँ दखना है तो 14 का राइट अंसर वह आपको भी हो जाएंगे चलिए अपको अंद्रा मे है कि भगसई का जर्म जो है वह आपको कहां हूआ था तो शाथियो ऑप्स션 यह करए है बंगा गाउ में सूरजपूर में सलोना गाउ में परहंपूर में तो देखे तब हगसई की ज़ौन में ऑपको भंगा गाउ में हुआ तो ऑप्सnh नमबल यह जो है इसका राइट अंस कब तो आपको टेश्ट मार्च 1931 को ठीक है ना किस केस में तलाहर सद्यंत्र केस में तो यह सभी चीज आपको अच्छे से यह दखना है और भगसी राजगुर सुख देव तीनों लोगों को फासी इसी दिन जो था वो आपको दिया गया था इनकलाब जिंदावाद समराज्य वाद के क्या थे आपको खिलाफ थे मैं नास्ति क्यों हूँ ठीक है ना इनकी लिखी गई उस तक है भगसी जी के द्वारा तो पंदर का जो राइट आंसर हो जागा वो आपको ऑप्शन नंबर यह हो जागा चलिए अब हम चलते हैं 16 में तो इसमें तितकार जो थे वो सबना जो थे जैन धर्म के क्यमें तित्थंक रते हैं तो आपको इसमें महाभी स्वामी जैन धर्म के 24 में तित्थंक रते हैं तो आपको रिशब देव थे और जैन धर्म के 24 में वो रते हैं महाभी स्वामी और महाभी स्वामी को जैन धर्म का जो है वो आपको बास्तिवि जो होता है हमारे भारत में, छटी सताब्दी इशा पुर्व में होता है, जब आपको ब्रहामन धर में जो कुरूतिया होती है, उसी कुरूति के खिलाफ होती है, चलिए, अब हम चलते हैं, 17 में, क्या करणा है, सुनिया, पहरा कि सुगौली की संदी जो है, कब संपन होई थी, तो सातियों सुगौली की जो संदी है, वो आपको 816 में क्या होती है, क्या है, संपन होती है, तो देखे, तो यह जो सुगौली की संदी है, यह आपको गुर्खा, क्या है, गुर्खा और मतलब आंगल गुर्खा यूद के बाद हुआ था यहां से एक बाद आती है कि आंगल गुर्खा यूद कब तक चला था तो 814 से 1800 क्या कहेंगे ता आपको 16 और जिस समय आपको यह मतलब गुर्खा यूद हुआ था उस समय जो भारत का जो मतलब क्या था कि गवर्णर जनरल वह आपको कौन था भारत का गवर इससे दस वस्त भासत किए जो थे और इसी के समय में जो होता है वह आपको अंगल गुर्खा यूद जो होता है वह आपको अस्था पित किए जाते है तो 17 का राइट आंसर वो आपको B हो जाएंगे, चलिए, अठाड़े में, और आपको समझ में आ रही है या नहीं आ रही है, आप कमेंट करके ज़रू बताएंगे, देखे, पहले जो है, इस प्रोश्टिन का आप आंसर बताएंगे, ये क्या कर रहा है, देखे, करा कि राष्टिये खेल दिवस्ट जो है, वो आपको कम मना जाता है, आपसन ये करा, आपको 25 सगस्ट, 25 सितमबर, 29 सगस्ट, 29 सितमबर, तो देखे, राष्टिये खेल दिवस्ट जो है, वो आपको 29 सगस्ट को मना जाते है, किनके जर्म दिवस्ट है, तो कहेंगे, म याद आख सकते हैं कि Major जो आपको क्या है ध्यानचन्द जी ठीक है ना यह आपको ओलमपिक में जो है कई ओलमपिक में हिस्था लिए और उसमें भारत जो है आपको गुल्ड मेडल जितने में क्या रहते क्या आपको कम्याब रहते और एक चीज़ आद खिएगा कि ओलमपिक इसमें कॉनसा देस सार्क का सदसे नहीं है तो देखे, साहर के सदसे देस को याद अक्ने के लिए आपको मैं छूटा सा ट्रीक बताया थे, अगर वह ट्रीक याद होगा, ति यह भी असानी से बन जा गया देखे, बताया थे क्या, इस स्री क्या बताया थे, स्री भाभू ने क्या किया जानते हैं कि बाप का माल किसका माल बाप का माल किसको दे दिया बताइए तो देखें स्री भाभू ने बाप का माल जो है वो आपको अफगानिस्तान को दिया किसको दिया देखें क्योंकि यह भाभू जो है इसका अपना माल था नहीं बाप का माल वो किसको दे दिया? अफगानिस्तान को. तो यह जो देख रहे हैं, सी, तस्रीष यह हो जागा आपको श्रिलंका, यादख रहेगा. उसके बाद है, भासे, भारत, बूर से हो जागा भाईयो, भुटान, क्या है? भुटान, ठीके ना? देखें, कैसे आपको यादखना है? न से हो जागा, आपको नेपाल, क्या है? नेपाल, देखें, इसमें दचिने से आके देश ए, तेखेंड़ है. इस परकाट से, चारक का नड़िस्त on, सारक से नगा है, इसमें कितनी है? नतना है. उसन पुछ रहा है कि कौन से चारक से नहीं है? अफगानिस्तान, मालीइब, म उसके बाद कहता है वह आपको आपको नजर नहीं आएंगे उसके लगाद एफगानीस्तान अफगानीस्तान हो गया मालदिभ और मालदिभ भी है कुन नहीं है मौरीसस नहीं है इसका राइट अैंसर क्या हो जागा option number C हो जागा, तो उम्मीद है कि आपको सारे चीज़ जो होंगे समझ में आ गए होंगे ठीक ना, और सार्क जो है क्या तो कहेंगे यह दचिन ACI देशों का एक संगठन है और इसका गठन कब होता है तो आपको 7 से 8 December 1985 को इसका गठन होता है, और इसका जो मुख्याला है और आपको कहा है जानते हैं, आपको कटमांडू में, यह सभी चीज बढ़िया से देख लेना है, तुनिसका सही अंसर आपको C हो जागा, चलिए 20 में क्या करा है कि गण्ये का परती हेक्टेर उत्पादन की टिष्टी से पहुंसता राज्य पर्थमस्था रखता है, तो देखे गण्ये का सबसे अधिक जो परती हेक्टेर उत्पादन होता है वो आपको तमिलाडू में का होता है और सिधे पुछेंगे उत्पादन का होता है उत्तर्पदेश करता है चीनी का सबसे जाधा उत्पादन का होता है तो आपको महाराष्ट में यह से जैसे भी पुछ पुछा जाए आप इसे देख लिजेगा और गण्या जो एकए है तो आपको एक नगदीफ हसल है तो इन सभी चीजों को देख लेना है दलहन का सबसे बड़ा उत्पादक अगर आजे पूछेंगे तो आपको मध्यपदेश और मध्यपदेश को हम लोग क्या कहते जनते हैं आपको भारत का दिल कहते हैं तो 20 का राइट आंसर वो आपको क्या हो जागा 21 में और देख वाई और ये जो बिहार SSC है इसके वैकेंसी एक तो बहुत दिन बाद आती है आप लोग थोड़ा सा सिद्धत से क्या करेंगे कि इसके तैयारी करेंगे देखें, क्या करा है भारत के समिधान का नुछेद 157 किस से समद्धित है तो देखें, भारत के समिधान का जो अनुछेद 157 वो आपको राज्ये पाल के रूप में निउक्ति के लिए जो योगता है मतलब कि राज्ये पाल बनने के लिए क्या योगता होगी येगना उस योगता के बारे में जो उलेख है वो आपको 157 में तो फिर यह सक बात आती है कि सर, राज्ये पाल की निउक्ति जो है कौन करते हैं तो राज्ये पाल की निउक्ति जो है राष्टपति करते हैं राष्टपति किस अनुछेद के तरत करते हैं तो यहाद देखिएगा अनुछेद देख सो इसी बात पर आप लोग गोको को कमेंट करके बताना है कि बिहार के पर्थम राजय पाल कौन थे और साथ-साथ बरतमान में बिहार के राजय पाल कौन है यह दोनों कुश्चन का अंसर जो है आपको कमेंट वक्ष में देना है तो 21 का राइट अंसर जो हो जागा यानि कहने का मतलबा National Human Rights Commission का अध्यक्ष की से नुक्त किया जाता है, ता सबसे पहले जाने लिजिए कि यह जो NHRC है, इसका गठन का वह था, 200 आपको कितना है, आपको 1393 को संसद के कधिनियम दोरा, इसकी क्या होती है, स्थापना होती है, इसके जो अध्यक्ष नुक्त किया ज धेक्ष है, वह कोन है, वह आपको अरुन कुमार मिसरा है, तो 22 का सही अंसर को आपको C हो जाएंगे, चलिए, अब चलते हैं, तेस में, देखें, तेस का प्रशन जो है, मिलान करने वाला है, घास से समधी प्रशन को भी आपको बढ़िया से देख लेना है, एक तरफ कर रह है, महादीप, तो देखें, तो यह जो सिलवास है, यह आपको दचीन अमिर्का का क्या है, क्या है, क्या आपको, यानि कि क्या है, क्या है, घास का मैदान है, उसके बाद है, आपको पंपास कर रहा है, क्या है, यूरोप, ठीक है न, उसका आद है, वेल्ड एकर आफरीका, साथ यो पूमपास देख रहे हैं य आपको अरजण्टीना के घास के मैदान को क्या कहते हैं या आपको पूमपास कहते हैं और अरजण्टीना आपको दचौन अमिर्का का एक देसे क्या है इसका जो आपको राइठ अंसर हो जाइंगा और आपको option number अगे होंगे चलिए अब हम चलते हैं 24 नमबर प्रस्ट में क्या कर रहा है इस पर चरचा करते हैं देखे तेरा कि निम्न फटनाओं का याथा करम सही क्या होगा इस पर हमको क्या करना है कि आपको चरचा करना है तो देखे इसमें आपको कोई सारे option जो है, वो आपको दीए गए, इसपर हम लोग बात करते हैं, जैसे देखे, पहला के ही बात करते हैं, लखनाउ सम्झा होता, यह कब होता है, 1916 में, साथ यूद लखनाउ सम्झा होता, यह देखिएगा, यह आपको 1916 में, देखिए, सब का मिलान करते चलेंगे, अस्तायोग ग्यानदोलन कब तौ आपको 1930, तो देखे कर रहा है कि अनिमण घटनाओं का या था करम जो होगा, सही क्या होगा, या हमको क्या कहना है कि आपको समझना है, ठीक है नग, तो देखे हैं, अगला कहरा है, असा योगानदोलन, यह कब होता है, यहां से देख लेते, 1920 में, इसका जो है कोई करम है यह गलती है उसका आदे मुस्लिम लिख्या स्थापना यह आपको 1906 में रॉलेक्ट एक्ट 1909 में क्या है 1909 में बंग भंग आंदोलन 1905 में देखिए और नहरू रिपोर्ट यह कवाती है 1908 में ते देखिए इस वक्का भी कोई करम आपको नहीं है तो यह भी ऑप्शन क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा उसके बाद देखिए रॉलेक्ट एक्ट 1909 उसके आद है लखनाउक समझा होता है 1916 उसके बाद है सभी नहीं बंग ग्यान दोलन 1930 नहरू रिपोर्ट 1928 तो देखिए इसका भी कोई करम जो है नहीं है तो इसका जो राइ आपको बिल्कुल क्या है कि आपको सही है उमीद है कि आप इसे समझ गए होंगे चलिए अब हम चलते हैं तो चीस में क्या कर रहा है चर्चा करते हैं देखिए कि किस घटना से हाथ ठोकर रविना ट्यगोर ने क्या क्या था कि आपको नाइट हुड की उपादी जो ते नाइट हुट की उपादी जो थे वह आपको लोटा दिये थे उसके बादे आपको रॉलेक टेक्ट यह कवाया था भारत 1929 इसे आपको याद रखना है लाहोर सद्यंड केस 1929 और इसी लाहोर सद्यंड केस में क्या होता है कि भगत सीजी को 2-3 कर फासी दे दिया जाता है च 24 कंड यह आपको 1922 में हुआ था ठेना तो यह सभी चीज अच्छे से याद रखना है और जलिया वाला बागतिया कंड के जाच के लिए आपको हंटर आयोग में जो टुटल सदस्य की संक्या थी वह आपको 8 थी जिसमें से 5 अंग्रेश थे 3 जो थे वह आपको भारतिये थे और हंटर आयक को रिपर्ड कनूसार क्या है कि आपको जलिया वाला बाग में जो मारे गये लोगों की संक्या बताई गई वह आपको कितना थी 309 थी यह सब बात आपको अच्छे से याद रखना है तो उमीद है कि आपको यह सारे चीज होंगे समझ में आगे होंगे तो 25 का ओजने रभीनात टेगोरग को खाये कि इन्हें कि पहले राश्टगान जन्रभें में इसके लावे बंगला वांदी का राश्टगान अमा सोनार बंगला जो ऄली थी कुन के तो आपको रभीनात टेगोरग जी याद रिखना है इस सभी बातों को कैसा भी कुशन आप Damit एक्जाम में पुछे जा सकते हैं, देखिए, तो यह जो एनलाइसिस है नहीं, देखिए, का कोई, आपको हम कहेगे कि प्रस्टनली इस एक्जाम के लिए तो ऐसा नहीं है, आप अगर किसी भी परकार की पतियों परिक्षाओं की तहरी करते हैं, तो आपके लिए या बेस्ट या देखिएगा कुषान के समय में, किसके समय में, कुषान के समय में, और महत्मा गांधी कहते हैं, महत्मा बुद्ध की मूर्ती इसमें इतनी सुंदर बनाई गई थी, कि इसके युनानी देपता अपोलो से तुलना किया जाता था, महत्मा बुद्ध की मूर्ती जो है, तो सबसे पहले जान लिजे, गुल में समयलन जो हुआ था, पहला कब हुआ था, 1930 में, 1931 में, 1932 में, तो यहाँ दखिएगा इस तीनों गुल में समयलन में भाग लेने वाले एकमात भातिये वेक्ति जो थे, कौन थे, वियार अम्वेद करी, इस उप्शन के इसाफ से, लेकि से यहाँ दखिएगा यह दोनों बेख्ति जो है, इनों गुल में समयलन में क्या कहते हैं, भाग लिए थे, फिर यहार से बात आती है, कि गुल में समयलन जो होता था, तो देखें, इसका आयोजन जो है, आपको लंदन में होता था, जो 27 इसका right answer जो हो जागा, वो आपको क गंधी जीन, तो यह जो देख रहे हैं, इसका जुसरी आंसर हो जागा, वह आपको option number क्या हो जागा, आपको D हो जाएंगे, तो इसको आपको बढ़िया से देख लेना है, ठीक है ना, और जहां भी तिक है, तो बार-बार आपसे कहा जा रहा है, कि आप कमेंट करके ज़रूर बताओगे, चलिए, अठावा इसमें, कहरा है कि निमलिकित में से कौन सा सुमिली इत नहीं है, कहरा है कि एक तरफ समिधान निर्माती सभा है, और एक तरफ जो उसकी समिथी आ है, तो देखे है, कहरा है संचालन समिथी, कहरा है इसके देख जीवी मामलन करते तो यह आपक तो गलत है। के नाम से जाने जाते हैं। के नाम से जाने जाते हैं। लेकिन यह आपको लागू कब होता है। क्या कर रहा है कि कौन सा gas, हसाने वाली gas के रूपमें जानी जाती है। देखें, option कर रहा है, इन मेंसे कोई नहीं, उसका रहत कर रहा है, carbon dioxide, netrous oxide, sulfur dioxide तो इसका जो राइट आँसर हो जागा वह आपको netrous oxide। तो option number C है, वो बिल्कुल सही है, sulfur dioxide देखे, यह जो है, आपको बारिस के लिए क्या होते हैं, हम लिए बारिस के लिए जाने जाते हैं, ठीक है ना, तो 30 का जो आपको सही answer हो जाएगा, वो आपको nitrous oxide हो जाएगे, तो साथियो, यहां से क्या है, कि जितने भी gas से समद्धित question होंगे, उसको आपको बढ़िया से देख लेना है, तो आज हम लोग क्या किये हैं, कि मतलब क्लास 10 के अंतरगत, हम लोग 30 MC की उज़ो प्रेस्ट हैं, उसका हम लोग analysis कर लिए, ठीक है ना, तो चली साथियो, आज कि इस क्लास को हम लोग यहीं पर विराम देंगे, मिलेंगे आपसे कल एक बहतर क्लास के साथ, और अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगती हो, तो आप लोग अपने दोस्तों में भी से अधिक से अधिक share करेंगे, अन्यवाद,